नमस्कार दोस्तों, आज रोज़मर्रा की सब्जियों की ही सीरीज़ में एक नई रेसिपी जुड़ने जा रही है, जिसे हम सिर्फ बेसन से बनाएंगे और थोड़ा हटके होगी। और इसे मैंने नाम दिया है besan chop. आप इसे क्या नाम देना चाहेंगे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ़ कप बेसन लिया है। इसमें बहुत ही थोड़ी सी वन फोर्थ टी स्पून के जितना ही हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हमने यहाँ पे डाला है सोडा, खाने वाला जो सोडा होता है बेकिंग सोडा, और कच्चा सरसों का तेल दो छोटी चम्मच डालना है। इसमें रिफाइन ऑयल नहीं डालना है। साथ ही साथ इसमें हम दही ले लेंगे एक से दो चम्मच, और दही अगर नहीं है तो आप दही का जो है स्किप भी कर सकते हैं, दही को बिना दही के भी बना सकते हैं इसे। अब इसे हल्के से मिक्स कर लेंगे, लेकिन इसमें कच्चा तेल या सरसों का तेल ज़रूर डालना, उससे हल्का मोयन लगता है तो बहुत ही बढ़िया रहता है। मैं अजवाइन डालना भूल गई थी, तो इसमें थोड़ी सी अजवाइन भी क्रश करके हम डाल लेंगे और पानी डालेंगे धीमे धीमे हाथों से, या फिर पहले हम तेल और दही के साथ ही इसे मिक्स करके देखेंगे। डिपेंड करता है आप कितनी क्वांटिटी में बना रहे हो। यहाँ पर जो सब्ज़ी बनने वाली है वो ऑलमोस्ट तीन लोगों के लिए बनने वाली है। बेसन की बहुत तरीके की सब्जियाँ बन, बनती हैं और ये सब्ज़ी उन्हीं में से एक अलग तरीके की सब्ज़ी है जिसका टेक्सचर और टेस्ट काफ़ी डिफरेंट होने वाला है। बहुत ही टेस्टी बनती है और दिखने में भी बहुत लाजवाब लगती है। तो इसका एकदम हमें हार्ड डो बनाना है। सरफेस पे थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और ये हम डो को यहाँ पे ले लेंगे और इस तरीके से चिकना कर लेंगे। थोड़े से बेसन में ही काफ़ी सारी सब्जी ये बनकर तैयार हो जाती है। देखिए, तो अगर आपके घर में कोई भी सब्ज़ी ना हो, हरी सब्जियां खा के बोर हो गए हों, तो आप इस तरीके से सब्ज़ी को बना सकते हो। किसी भी सीज़न में बनाओ, बहुत अच्छी लगती है। अब यहाँ इस तरीके का कुछ हो गया है हमारा डो। तो अब इसमें थोड़ा सा हम सूखा बेसन या फिर गेहूं के आटे की मदद भी आप ले सकते हो और डाल करके इसे हम थोड़ा सा, जैसे हम रोटी बेलते हैं ना, जितनी मोटाई में, बस उतना ही मोटाई में हमने इसको बेल लेना है। अगर आप इसमें मोयन नहीं लगाएंगे और आपका आटा गीला हो गया तो आप बेल नहीं पाएंगे, साथ ही ये चिपकेगा भी बहुत। अब इसकी हम कुछ इस तरीके की एक एक इंच चौड़ाई में स्ट्रिप्स काट लेंगे। जितना हो सके इसे थोड़ा लंबा ही हमें बेल कर तैयार करना है, गोल नहीं बेलना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो। ऐसी स्ट्रिप्स काटने के बाद में आपको चाहिए स्पून्स यानी चम्मच, जो नॉर्मल आप खाना खाने के लिए यूज़ करते हो। इस तरीके से रखेंगे एक पट्टी को, थोड़ा सा इसे हम दबा देंगे चम्मच के साथ में हल्का सा, और एक कुछ इस तरीके से जैसे मैं दिखा रही हूँ यहाँ पे, ऐसे फोल्ड करते जाइए। जितना आपको देखने में लग रहा होगा इसमें झंझट एक्चुअल में उतना होता नहीं है। जब आप करोगे तो बहुत जल्दी से हो जाएगा, क्योंकि इसमें कुछ भी इतने कॉम्प्लेक्शंस नहीं है, ईजी बनने वाली ये डिश है। इस तरीके से हम जितनी भी पट्टियाँ आपने बना के तैयार की हों सबको स्पून में रैप कर लेंगे। जो पट्टी छोटी रह जाएगी तो हम साइड वाली जो छोटी पट्टियाँ हैं उनको हम दो पट्टियों को एक साथ ले लेंगे।
यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से छः स्पून्स में ये होकर के लपेटने के बाद में तैयार हो चुकी है हमारे ये। पानी यहाँ पे बॉयल हो रहा था कढ़ाई में तो इसी में हम डाल देंगे इनको और करीब करीब 10 से 12 मिनट तक मीडियम फ्लेम में इनको बॉयल होने देंगे। सोडा डालने से ये जो बेसन पकने के बाद बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा। और आप देख सकते हो जैसे जैसे ये पकते जाएँगे, ये तैरते जाएँगे, यानी कि ऊपर आ जाएँगे तो हार्डली 12 मिनट में ये तैयार हो जाएँगे। उसके बाद हमें क्या करना है, 12 मिनट के बाद में इन्हें हमें निकाल लेना है पानी से, ठंडा होने देना है। तब तक हम मसाला प्रिपेयर करेंगे। लहसुन और प्याज ले लिया है हमने मिक्सर के जार में और साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, काली मिर्च डाल सकते हो अगर आप पसंद करते हो तो, और थोड़े से पानी की सहायता से इसे हम गाढ़ा पीस करके तैयार कर लेंगे। ये रहा हमारा प्याज का पेस्ट। और अब हम इसमें डालेंगे रेगुलर जो मसाले रहते हैं पाउडर मसाले, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, दो चम्मच डालेंगे धनिया का पाउडर और साथ ही साथ लाल मिर्च पाउडर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ आप इसमें कर सकते हो। जो भी पानी है प्याज का अच्छे से उसी में हम इन मसालों को मिक्स कर देंगे। और तब तक हम दूसरा काम देखते हैं जब तक हमारे ये मसाले अच्छी तरीके से सोक हो जाएँगे, फूल जाएँगे। जिससे क्या रहता है कि जो पाउडर मसाले जब भी आप सोक करके डालते हो तो वो मसालों का टेक्सचर काफ़ी अच्छा आता है, ग्रेवी का कलर भी शानदार आता है। यहाँ पर कुछ इस तरीके के ये हो गए हैं और अभी काफ़ी गर्म हैं, जिसे कि आप देख ही सकते हो। इनको ठंडा होने का थोड़ा इंतज़ार करें, पाँच दस मिनट आप हवा में भी रख सकते हो या फ्रिज में रख सकते हो। फिर हम इन्हें निकाल लेंगे इस तरीके से, जैसे सोया चाप होते हैं ना, तो मैंने इन्हें नाम दिया है besan chop. और इस तरीके से देखो निकालेंगे। आप इनको बड़े-बड़े भी बना सकते हो, स्पून का साइज़ और बड़ा है तो आप और बड़े भी बना सकते हो, और अपने मन चाहे टुकड़ों में जितना छोटा बड़ा काटना चाहते हो, मीडियम शेप में एक एक इंच के लगभग लंबाई में इन्हें हमें कट कर लेना है। और अच्छी तरीके से इन्हें ठंडा ज़रूर कर लें, क्योंकि बेसन है, ऊपर से उबला हुआ है या स्टीम्ड है, तो इसके जो ये टुकड़े हैं काफ़ी डेलिकेट हैं। अब यहाँ पे सरसों का तेल गर्म हो रहा है कढ़ाई में, तो हम इसमें डालेंगे, इन टुकड़ों को फ्राई करेंगे। आप इन्हें शैलो फ्राई भी कर सकते हो किसी भी पैन में। यहाँ पर एक बात मैं आपको बता देती हूँ, मेरे पास इस वक्त पे ना तो नॉन स्टिक पैन था ना ही नॉन स्टिक कढ़ाई थी, क्योंकि ये वीडियो मैं अपने ससुराल में, जो कि मेरे ससुराल गांव में है, वहाँ की किचन में शूट कर रही हूँ, तो वहाँ पर इतने ज़्यादा ऑप्शंस नहीं थे मेरे पास में। तो यहाँ पे अगर आप नॉन स्टिक लोगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें कलर भी आएगा और आप अच्छे से इनको फ्राई कर पाओगे, बट फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, टेस्ट में कोई कमी नहीं आएगी। तो यहाँ बाकी बचे हुए तेल में हमने डाल दिया वही मसाला। अगर तेल कम लगे तो जैसे कि आप जानते हो आपको थोड़ा सा तेल और ले लेना है। थोड़ा पानी डालेंगे और जो नीचे बेसन चिपक गया था वो अपने आप ही अभी मसाले के साथ ही निकल आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ इस तरीके से देखो हो गई ना कढ़ाई साफ। अब हम इस मसाले को अच्छे से पकाएंगे जब तक कि तेल ना छोड़ दे। और यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को पीस करके यूज़ किया हुआ है।
और काट के मत यूज़ करना, टुकड़े रहेंगे तो वो ग्रेवी नहीं उतनी अच्छी बन पाएगी। थोड़ा नमक डाल दिया है और अब इसको बराबर चलाते जाएंगे और अच्छे से कुक कर लेंगे जब तक कि जो ये सारा मसाला है इस तरीके से तेल ना रिलीज़ कर दे। यहाँ पे डाल रही हूँ चार से छः दाने, यानी कि बहुत ही थोड़े से दो पिंच के जितना शक्कर या चीनी। अब यहाँ पर हमने डाला है गरम मसाला थोड़ा सा, इसको भी अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और बस हमारा जो मसाला है बहुत ही अच्छी तरीके से भून चुका है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये बेसन के पीसेस डाल देंगे हम यहाँ पे और इनको भी हल्के हाथों से मिला लेंगे। फ्राई करने के बाद में बेसन के जो ये पीसेस हैं इनका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे मैंने बताया, अगर आप नॉन स्टिक पैन का यूज़ करोगे तो बहुत ही अच्छा ये टूटेंगे बिल्कुल भी नहीं और ये थोड़ा सा इनमें कलर भी आ पाएगा, क्रिस्प रह पाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे पानी लगभग दो गिलास के जितना, क्योंकि बेसन की जो चीज़ें रहती हैं ना तो आप जानते ही हो बहुत जल्दी से थिक हो जाती हैं ग्रेवी, इसलिए इनको हल्का पतला ही बनाया जाता है ताकि ठंडी होने के बाद भी ये ज़्यादा गाढ़ी ना हो सके। अब इसे हम पका लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, मीडियम फ्लेम पर। और आप देख सकते हो कि ग्रेवी ने भी तेल रिलीज़ कर दिया है। It means कि हमारी जो सब्ज़ी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। हरा धनिया डाल देंगे लास्ट में। और जब आप सर्व कीजिए तो कोशिश कीजिए कि इसे गरम-गरम ही सर्व करो और घी डालकर ही खाना, रोटी चावल दोनों के साथ बेहद मज़ेदार लगती है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताएं, लाइक शेयर करना।